वाखो कारसेवकों के पसिने और सेक्डो कारसेवकों के रख्त के कारण राम मंदिर का निर्मान शुरू होने जा रहा है यह हिंदु का निर्णाय और अहितियासिक विजय है मंदिर कैसे बनेगा क्या मॉडर्ण होगा यह बात से भी ज्यादा महत्व की बात यह है कि मंदिर बनने जा रहा है और बनने जा रहा है उसका आनंद पुरे देश में राम मंदिर तो बनने जा रहा है पर राम राज्य दूर दूर तक दिखाई नहीं दे रहा है और मंदिर अंदलंद, अयग्ध्या में राम का भव्य मंदिर और भारत में हिंदों को अच्छा घर, युवा वो को रोजगार, सस्ती शिक्षा और कर्ज मुक्त किसान, अर्था था राम राज्य के लिए अभियान था, इसलिए राम मंदिर तो बन रहा है, राम राज्य कहीं दिखाई नहीं देता है, मंदिर बनना सरु नहीं हुआ तब तक प्रयास जारी रखा, ऐसा ही सब को मिलकर राम राज्य के लिए प्रयास करना होगा, तब ही राम मंदिर अंदुलन अभियान पूर्ण तब गया, ऐसा माना जाएगा, गाउं में एक बहुत बड़ी समस्या सामने आ रही है, पशूओं के कारण किसानों के खित, फसल सुरक्षित नहीं है, कहीं रूज है, कहीं सुवर है, कहीं हिरन भी है, और कहीं नंदी भी है, फसल यूपी में पुरे देश में असुरक्षित है, फसल नहीं बचेगी तो किसान खाएगा क्या, इसलिए सरकार को चगह जगह पर, ये जंगली पशू, उनसे खेतों की रक्षा, और ये पशू की खाने की व्योस्ता, विशेश करके जगह जगह पर, बोसाला का तत्काल निर्मान और दिभाव की व्योस्ता कर दी चाहिए, वरना किसान इस्तिती है उनसे और बुरी हो जाएगी,